नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है, बहुत स्टार्टिंग से बेसिक्स की स्टार्ट करके और एडवांस astrology तक उसके अंदर पढ़ा हूँ। अभी मैं कुछ आपको अद्भुत सूत्र बता रहा हूँ कुंडली देखने के लिए, कैसे जब प्रैक्टिस करते हैं, जब कुंडली देखते हैं तो क्या-क्या सूत्र देखने चाहिए, उनके बारे में मैं आपसे जिक्र कर रहा था। लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको काफी सारे सूत्र बताए हैं और इस वीडियो में भी मैं आपको काफी सारे सूत्र बताने की कोशिश करूंगा कि कैसे आप जब कुंडली देखते हैं तो क्या-क्या चीजें आपको देखनी चाहिए और किस तरीके से आपको कुंडली का प्रेडिक्शन करनी चाहिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट नियम है जिसको बोलते हैं भाव हानि। भाव हानि का नियम क्या मतलब है? भाव हानि का नियम का मतलब यह है कि कुंडली में बारह भाव होते हैं, किसी भी भाव की हानि कब होगी? अगर आपसे कोई पूछे कि साहब सातवें भाव की हानि कब होगी, मतलब डिवोर्स कब होगा, सातवें भाव की हानि का मतलब डिवोर्स हो गया या बिजनेस पार्टनरशिप का टूटना हो गया। अगर कोई बिजनेस पार्टनरशिप है तो उसका टूटना हो गया, और अगर कोई वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम चल रही है तो वो डिवोर्स हो गया। तो डिवोर्स कब होगा या पार्टनरशिप कब टूटेगी, ये सब चीजें जो होती हैं ये निकाल कहलाती हैं भाव हानि। तो इसके लिए सप्तम भाव को देखना पड़ता है। अगर हमें डिवोर्स के बारे में देखना है या हमको बिजनेस पार्टनर डीड टूटने के लिए देखना है तो वो सातवां भाव देखेंगे। अगर हमें नौकरी छूटने का देखना है कि नौकरी में हानि कब होगी तो दसवां भाव देखेंगे। संतान की हानि कब होगी तो पांचवां भाव देखेंगे। पिता की हानि कब होगी तो नवा भाव देखेंगे। तो इस तरीके से हम लोगों को देखना है। तो इसमें क्या है, इसमें तीन नियम हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है भावानी के, जो आपको याद रखने हैं और जैसे ही आप इनको याद रखेंगे आपको कुंडली के अंदर बहुत सक्सेस मिलेगी। नंबर पहला नियम, पहला नियम यह है कि किसी भी भाव की हानि कब होगी यह विचार करना हो तो उससे, यानी उससे आठवें और बारहवें भाव में गोचर में जब शनि आएगा, उससे आठवें और बारहवें भाव में गोचर में जब शनि आए तो उस भाव की हानि होगी। सिंपल फंडा है, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सपोज करो आपको चौथे भाव की हानि देखनी है तो आप चौथे से आठवां भाव काउंट करो कौन सा है वो देखो, और चौथे से बारहवां भाव देखो। अगर चौथे भाव से आठवें भाव में या चौथे भाव से बारहवें भाव में गोचर का शनि आता है तो आप कह सकते हैं कि उस भाव संबंधी, चौथे भाव के संबंधित बहुत कष्ट आपको मिलने वाला है, उस भाव की हानि होने वाली है। चाहे आपका मकान बिकने वाला है या मकान पे लिटिगेशन लगने वाला है या व्हीकल बिकने वाला है या व्हीकल में प्रॉब्लम होने वाली है, वो सब चीजें चौथे भाव की हानि से आपको मालूम चलेगा। इसी प्रकार से आपको अपने स्वास्थ्य की हानि देखनी है तो आठवां बारहवां भाव देखिए, जब आठवें और बारहवें भाव में शनि गोचर में आएगा तो भी स्वास्थ्य की हानि होगी। तो ये ध्यान रखना है कि किसी भी भाव की अगर आपने हानि देखनी है तो उस भाव से आठवें बारहवें भाव में शनि गोचर में आए शनि कुंडली में ना हो, गोचर में आए। कुंडली में तो हो सकता है शनि उस भाव से आठवें बारहवें भाव में, लेकिन गोचर में उस भाव से आठवें बारहवें भाव में शनि आता है, तब उस भाव की हानि संभव है। दूसरा दूसरा इन्होंने नियम बताया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नियम है भाव हानि का। उस नियम में ये बताते हैं कि भाव संबंधी हानि कब होगी, यह विचार करना हो तो देखें कि उस भाव से आठवें और बारहवें भाव के स्वामी कहाँ पर बैठे हैं। जब शनि गोचर वहां से त्रिकोण में आएगा तो भाव की हानि होगी। ये नियम क्या कहता है? बड़ा इंपॉर्टेंट नियम है। ये नियम ये कहता है कि किसी भाव की हानि कब होगी। एक तो नियम ऊपर बताया मैंने आपको, जब उससे आठवें बारहवें भाव में शनि गोचर में आए। आपने चेक किया, देखा है शनि गोचर में आठवें बारहवें भाव में नहीं है। अब दूसरा नियम चेक कीजिए। दूसरा नियम क्या कहता है? दूसरा नियम कहता है कि अगर आपको चौथे भाव की हानि देखनी है या सातवें भाव की हानि देखनी है तो उस भाव से आठवें और बारहवें भाव के स्वामी किस राशि में हैं वो चेक कीजिए। उस भाव से आठवें और बारहवें भाव के स्वामी किस राशि में हैं वो चेक कीजिए। जब शनि गोचरवश उन राशि में या उसकी त्रिकोण राशि में आएगा तो भाव की हानि होगी। ये कैसे आप इसको लगाएंगे? सिंपल है। देखिए, सातवां भाव की हानि आप देख रहे हैं तो सातवें से आठवें भाव का स्वामी को चेक कीजिए आप। मान लीजिए सातवें से आठवें भाव का स्वामी है मंगल, सपोज करो। फिर आप सातवें से बारहवें भाव के स्वामी को चेक कीजिए, वो मान लीजिए आता है बुध, सातवें से बारहवें भाव का स्वामी। अब आप चेक करो मंगल किस राशि में है। मंगल मान लिया आपकी वृषभ राशि में है। और फिर चेक करो कि बुध किस राशि में है। जो विचारणीय भाव से बारहवें भाव का स्वामी है बुध, वो किस राशि में है। वो मान लिया आपने देखा कि वो मेष राशि में है। तो जब वृषभ राशि पे या मेष राशि में, वृषभ राशि का त्रिकोण कौन सा हुआ? वृषभ राशि का त्रिकोण दो नंबर राशि होती है, दो छह दस, यानी वृषभ, कन्या और मकर। और मेष राशि का त्रिकोण क्या हुआ? मेष, सिंह एंड धनु, एक पांच नौ। हम जानते हैं कि तीन त्रिकोण है, एक पांच नौ, दो छह दस, तीन सात ग्यारह और चार आठ बारह, चार त्रिकोण हमारे होते हैं, वो हम लोग जानते हैं। धर्म, कर्म, काम, मोक्ष के हिसाब से चार त्रिकोण हमारे होते हैं। तो इन चारों त्रिकोण के बारे में हम लोग जानते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जिस भी भाव की हानि के लिए आप विचार कर रहे हैं, उस भाव से आठवें भाव का स्वामी कहाँ बैठा है वो चेक कर लीजिए, वो राशि नोट कर लीजिए। उससे बारहवें भाव का स्वामी कहाँ बैठा है वो चेक कर लीजिए, राशि नोट कर लीजिए। उस राशि पे या उन राशियों के त्रिकोण में जब भी शनि गोचर में आए, डी वन चार्ट पे नहीं देखना, शनि गोचर में जब उन राशियों पे या उन राशि के त्रिकोण में आएगा तो निश्चित रूप से भाव की हानि होगी।
अगर वैवाहिक संबंध किसी खराब चल रहे हैं और वो कंफर्म करना चाहता है कि हमारा डिवोर्स होने के चांस कब हैं या कब हम लोग डिवोर्स फाइल करेंगे, तो आप इसको देख सकते हैं कि सातवें भाव से आठवें भाव का स्वामी कहाँ बैठा है और सातवें भाव से बारहवें भाव का स्वामी किस राशि में बैठा है। उन दोनों राशियों पर या उनके त्रिकोण राशियों पर जब भी शनि गोचर में आएगा तो आप कह सकते हैं कि भाई ये समय आपके लिए ऐसा है जब आपके दोनों में अलगाव हो सकता है। तो ये दूसरा नियम था। भाव हानि का तीसरा नियम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इस नियम में क्या करना है? इस नियम में देखना है कि जिस भी भाव की हानि के बारे में आप विचार कर रहे हो, सपोज करो आप सातवें भाव की हानि के बारे में विचार कर रहे हो, वैवाहिक संबंध में आप यही सोच रहे हो कि डिवोर्स कब होगा, और सातवें भाव में मतलब वैवाहिक संबंध बहुत बुरे चल रहे हैं, अब हम ये देख रहे हैं कि भाई कब अलग हो जाएंगे ये लोग, कब उस भाव की हानि होगी। तो पहला नियम हमने लगाया, उस नियम से नहीं मिला। दूसरा नियम हमने लगाया, मान लिया उससे भी शनि का गोचर नहीं मिला। अब तीसरा नियम लगाते हैं। तीसरा नियम क्या कहता है? तो कोई ना कोई नियम तो मिलेगा, तीन नियमों में से एक नियम तो मिल जाएगा आपका। और जैसे नियम मिले आप कह सकते हैं कि भाई इस दौरान आपकी प्रॉब्लम होगी या इस दौरान आपके बीच में अलगाव होगा। इसमें कहते हैं कि जिस भी भाव का विचार करना हो उस भाव से आठवें भाव का स्वामी और बारहवें भाव का स्वामी। पहले नियम में था कि उस भाव से आठवें भाव का स्वामी और बारहवें भाव का स्वामी किस राशि में है। अब हमको देखना है उस भाव से आठवें भाव का स्वामी और बारहवें भाव का स्वामी किस नवांश में है डी नाइन चार्ट के अंदर। तो वो नवांश राशि चेक कर लीजिए, वो दोनों राशियां चेक कर लीजिए। मान लिया कि सातवें से आठवें भाव का स्वामी मेष नवांश में है, सातवें से बारहवें भाव का स्वामी मिथुन नवांश में है। तो मेष में या मिथुन में या मेष के त्रिकोण में एक पांच नौ या मिथुन के त्रिकोण में तीन सात ग्यारह, यानी मिथुन, तुला और कुंभ, इनमें शनि गोचर में घूमता हुआ आएगा तो निश्चित रूप से भाव की हानि होगी। ये भाव के नियम हैं, इन भावों को आप किसी पे भी लगा सकते हैं। बारह के बारह भावों की हानि आपने देखनी हो और उन भावों से संबंधित जीवों की हानि भी आपने देखनी हो तो आप देख सकते हैं इस नियमों से। तो ये नियम बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इन नियमों को आप ध्यान रखिए और हर जगह इनको ला के देखिए। भाव की हानि के लिए आपको निश्चित रूप से कष्ट मिलेगा। अगर आप पहले भाव की हानि को लगाएंगे, इन तीनों नियमों में से लगा के देखेंगे पहले भाव की हानि, तो आपको मालूम चल जाएगा कि कब आपको शारीरिक कष्ट होने वाला है या कब आपको समस्या होने वाली है। तो ये थे ये भाव हानि के नियम। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको गोचर पढ़ाऊंगा। जब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट्स कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, और अगर किसी को ज्योतिष पढ़नी हो तो वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।